Welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं general science की क्वेश्चन सीरीज़ को, जो आपके आपके हर एग्ज़ाम में आपको हेल्प करेगी। आप किसी भी competitive exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें general science आपसे पूछी जाती है, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें। हम क्वेश्चन का नंबर बढ़ाएँगे जब आप ज़्यादा से ज़्यादा उसको शेयर करेंगे। देखिए, general science किसी भी एग्ज़ाम में आती हो, general science चेंज नहीं होती है, बस उसका लेवल देखा जाता है किस तरीके के लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप जिस भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कमेंट बॉक्स में एक बार अपने एग्ज़ाम का नेम ज़रूर भेजें, आपको इस चैनल से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप देखेंगे आपके ज़्यादातर क्वेश्चन जो हमने कराए हैं उसी से होंगे। जब आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की वीडियोस के लिए। चलिए फिर आज देखते हैं, आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लिया है जो आपसे किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं और इम्पोर्टेंट हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण के अच्छे सूचक होते हैं? आपको ऑप्शन दे रखे हैं शैवाल, कवक, लाइकेन या फिर फर्न। तो देखिए, मैंने आपको बता रखा है अपनी प्रीवियस वीडियो में, अगर आपने बहुत अच्छे से डिटेल में general science पढ़नी है तो आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए general science by Mehjabeen Ali, आपको इस वीडियो के कम लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप उस लिंक पर भी जाकर उस चैनल पर जा सकते हैं। तो देखिए, प्रदूषण के जो सबसे अच्छे सूचक होते हैं उनका बताना है मैं यहाँ पर। अगर हम स्पेशली बात कर रहे हैं वह है वायु प्रदूषण, तो वो क्या होते हैं, लाइकेन। और लाइकेन मैं आपको बता चुकी हूँ, लाइकेन क्या होता है, शवल और शैवाल और कवक का क्या है, सहजीवी संबंध है, मतलब वो साथ साथ रहते हैं और एक दूसरे से बेनिफिट मिलता है एक दूसरे को उनसे। तो यहाँ पर क्या है, लाइकेन जो है प्रदूषण के अच्छे सूचक होते हैं। उसमें क्या है, एस ओ टू प्रदूषण के, मतलब वायु प्रदूषण के जहाँ भी होगा वहाँ पर लाइकेन की क्या है मात्रा कम हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। तो लाइकेन क्या है, प्रदूषण के अच्छे सूचक होते हैं। फिर देखिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइकोलॉजी किसका अध्ययन है? तो फाइकोलॉजी जो है अगर हम उसको देखें तो वो अध्ययन होता है शैवालों का। इसको क्या बोलते हैं, एल्गोलॉजी भी बोलते हैं। अगर एल्गोलॉजी या फाइकोलॉजी में से आपको जो भी वहाँ पर मिले तो उसका अध्ययन, मतलब किसका अध्ययन किया जाता है, उसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है। जबकि कवक का जो अध्ययन होता है वो मैंने आपको बताया है माइकोलॉजी होता है। जीवाणुओं का अध्ययन बैक्टीरियोलॉजी, जीवाणुलॉजी ही होता है। और लाइकेन का इसी में आ जाता है। लाइकेन का एक सेपरेट जो अध्ययन किया जाता है वो किन दो चीज़ों का किया जाता है, कवक और शैवाल। अगर उसमें हम शैवाल देखते हैं तो वो स्पेशली होते हैं क्लोरोफाइसी जो क्लास होती है हरे शैवालों की, वो होता है।
फिर देखिए निम्नलिखित में से कौन स्वपोषित हैं? स्वपोषित का मतलब खुद से अपना भोजन बना सकते हैं, कौन स्वपोषित हैं? तो देखिए एनिमल्स तो हमें पता है परपोषी ही होते हैं, मतलब वो स्वयं अपना भोजन नहीं बनाते, वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट दूसरे जीवों और प्लांट्स पर ही निर्भर रहते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्ट सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल है वो क्या है? शैवाल। शैवाल क्या है? पौधों का सबसे निम्नतम क्या है? ग्रुप है। और इसमें क्या है कि ये अपना भोजन जो है खुद से बना लेते हैं शैवाल। शैवालों को हम डिटेल में पढ़ेंगे और इसके सारे क्वेश्चन मैं आपको अच्छे से बताऊंगी। तो शैवाल जो हैं स्वपोषित होते हैं क्योंकि ये पौधे हैं और अपना भोजन क्या है खुद से बना लेते हैं। जबकि मशरूम अगर हम देखते हैं कवक होता है, मश और कवकों का कवक जो है वो भी क्या होता है पूरा ग्रुप परपोषी होता है। तितली क्या है आपका इंसेक्ट है, इंसेक्ट है, तो वो भी अपना क्या है भोजन खुद से नहीं बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पॉन्ड सिल्क का बहुत बार रिपीट होता है क्वेश्चन कि किसको पॉन्ड सिल्क बोलते हैं। तो सबसे पहले तो सुनिए, जो पॉन्ड सिल्क बोलते हैं वो हम स्पायरोगायरा को बोलते हैं। और स्पायरोगायरा क्या है, एक एल्गी है, मतलब एक शैवाल है। और शैवाल में किस क्लास में आता है, क्लोरोफाइसी में आता है, हरे शैवालों में आता है। तो पॉन्ड सिल्क बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि पॉन्ड सिल्क सामान्यतः किसका नाम है, तो किसका है आपका स्पायरोगायरा को हम बोलते हैं पॉन्ड सिल्क। फिर देखिए संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा है, मतलब संसार में अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा रिपीटिशन तेज कौन बढ़ता है, तो वो क्या होता है आपका बांस। जो बांस होता है, बैम्बू के जो प्लांट्स होते हैं वो क्या सबसे तेज बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मैंगीफेरा इंडिका किसका वैज्ञानिक नाम है? जो मैंगीफेरा इंडिका है वो किसका वैज्ञानिक नाम है ये बताना है। तो ऑप्शन आपको दे रखे हैं अमरूद, आंवला, आम या चीकू। तो देखिए ये आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपके एनसीईआरटी में भी है। आम का वैज्ञानिक नाम बहुत सारी चीज़ों का दे रखा है, लेकिन ये एनसीईआरटी में जो आपके वैज्ञानिक नाम है वो आपको अच्छे से पता भी होने चाहिए। तो मैंगीफेरा जो इंडिका है वो आम का वैज्ञानिक नाम है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फूलों के अध्ययन को कहते हैं। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन बहुत आते हैं और मैंने इनका अध्ययन का या फिर किसको क्या बोलते हैं इन चीज़ों का जो है एक सेपरेट से वीडियो बना के दिया है दूसरे चैनल पर, जिसका लिंक जो है आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस चैनल पर ज़रूर जाइए, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। वहाँ हम सेपरेट सेपरेट वीडियो बना रहे हैं सेपरेट सेपरेट टॉपिक की। तो फूलों के जो अध्ययन को कहते हैं हम किस, एंथोलॉजी क्या है, फूलों का अध्ययन है। एग्रिस्टोलॉजी अगर हम देखें तो क्या है, घासों का अध्ययन है, जो मैं आपको बता चुकी हूँ। पैलिनोलॉजी क्या है आपका, परागकणों का अध्ययन है। फिर देखिए जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। तो देखिए जब जीवन चक्र की बात होती है तब देख हम जीवन चक्र मतलब कि वो जनन कर रहे हैं, वो जीवन को आगे बढ़ा रहे हैं, उसके पक्ष में देखें तो वहाँ पर जो है पुष्प जो है, फूल जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ये क्या है, ये जनन अंग है, ये पौधे का क्या है, जनन अंग है। पुष्प से ही आगे जो होता है जनरेशन बढ़ती है। तो जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या है, पुष्प है। फिर देखते हैं कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है। बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन, आपको बहुत बार रिपीट दिखेगा ये एग्जाम में अलग अलग। तो विश्व का जो सबसे बड़ा पौधा पुष्प है, ऑप्शन दे रखे हैं कमल या फिर लिली या रिफ्लेशिया या फिर आपका सूर्यमुखी। तो विश्व का सबसे बड़ा पुष्प रिफ्लेक्सिया है, ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हवा के परागण को कहते हैं। देखिए जब जो प्लांट्स होते हैं वो अपने फूलों के थ्रू जो अपना मादा से जन मादा तक पहुंचना परागकणों का, इसको क्या बोलते हैं, परागण बोलते हैं। तो अलग-अलग माध्यम से होता है, जैसे अगर हवा से भी होता है, पानी से भी होता है, कीटों से भी होता है, अलग-अलग मेथड होते हैं उसके। तो ये जो परागण परागण होता है, जो परागकणों का स्टिग्मा पर पहुंचने की क्रिया को परागण कहते हैं। तो जब हवा से होता है तब बताना है कि उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोला जाता है एनीमोफिली, ध्यान रखना है, ठीक है। तो देखिए ये हैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन का नंबर अभी कम है क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो हम क्वेश्चन का नंबर बढ़ा देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.